नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो मुस्लिम महिलाएं हैं उनका मस्जिदों में प्रवेश प्रतिबंधित है या नहीं। अभी ये मामला क्यों आया? क्योंकि हाल ही में एक जो जामा मस्जिद है दिल्ली के अंदर, वहाँ पर महिलाओं के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। इस चीज़ को ध्यान रखना, गया था, बाद में उसे हटा लिया गया। तो यहाँ पर एक मुद्दा हमारे सामने आता है, क्या भारत में महिलाएं, जो मुस्लिम महिलाएं हैं, उनको क्या मस्जिदों में जाने दिया जाता है? एक तो हम भारत के संदर्भ में बात करेंगे, साथ ही साथ हम जानेंगे कि जो पूरे विश्व है वहां पर महिलाओं को मस्जिदों में एंट्री है या नहीं है, और Islam इसके बारे में क्या कहता है कि भाई कुरान में कहीं लिखा हुआ है कि महिलाएं जो हैं वो मस्जिदों में जा सकती हैं या नहीं जा सकती हैं। तो इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। देखिए, हाल ही में दिल्ली में जो जामा मस्जिद है वहां पर क्या हुआ, मस्जिद परिसर के अंदर चाहे वो single women हो या फिर वो अगर वो समूह में आ रही हैं, तो उनके प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया। लेकिन बाद में क्या हुआ, जो Lieutenant-Governor है उन्होंने इस चीज़ के अंदर हस्तक्षेप किया, मतलब कि इंटरवेंशन किया, उन्होंने इस चीज़ के ऊपर आपत्ति जताई और आपत्ति जताने के बाद, इस मामले में अपना इंटरफेयर करने के बाद इस प्रतिबंध को वापस ले लिया गया। जब पूछा गया जामा मस्जिद के जो अधिकारी हैं उनसे कि आपने ये क्यों किया, तो उनका ये तर्क था कि महिलाएं जो हैं, जो पूजा स्थल है यानी कि जो मस्जिद है जहां पर न, मतलब कि नमाज पढ़ा जाता है, जो पवित्र स्थान है, तो उनका वो सम्मान नहीं करती हैं, ऐसा तर्क दिया गया मस्जिद से संबंधित अधिकारियों ने। अब वो क्या करती हैं वहां पर, तो उन्होंने कहा कि जो मस्जिद परिसर में आती हैं तो वो वीडियो बनाना ये सब स्टार्ट कर देती हैं। तो ये तर्क था मस्जिद से संबंधित अधिकारियों का। अब Islam में इसके बारे में क्या लिखा है कि भाई एंट्री है या नहीं, तो देखिए Islam में मैं बात करूं तो कुरान में कहीं पर भी, देखिए कहीं पर भी महिलाओं के नमाज के लिए मस्जिदों में जाने से मना नहीं किया गया। तो कुरान में कहीं पर भी यह बात नहीं लिखी गई। इवन कुरान तो ये कहता है कि सब जेंडर जो है वो एक समान है, कोई भी मस्जिद में आ सकता है। और यहाँ एक बात और भी है कि 5 दिन की जो एक डेली जो नमाज होती है उससे पहले अजान का एक उच्चारण होता है। अजान ये कहती है कि प्रार्थना के लिए पुरुष और महिलाओं दोनों को एक इनविटेशन देती है कि दोनों आइए, आप अपनी नमाज के लिए, आप अपने सक्सेस के लिए आइए और यहाँ पर नमाज के लिए। तो ये सब चीज़ें जब बोली गई हैं Islam के अंदर, कुरान के अंदर, तो यहाँ पर आप देखेंगे कहीं पर भी महिलाओं के लिए प्रतिबंधित नहीं है एंट्री, मतलब कि मस्जिदों में जाने के लिए। ये तो हो गया एक Islam में, कुरान में कहीं कहीं नहीं लिखा हुआ। अगर हम बात करें ग्लोबल सिनेरियो के अंदर, तो पूरे पश्चिम एशिया के अंदर, पश्चिम एशिया में महिलाओं के नमाज के लिए मस्जिदों में आने पर कोई प्रतिबंधित नहीं है, मतलब कि वो एंट्री कर सकती हैं। अमेरिका और कनाडा के अंदर भी नमाज के लिए मस्जिदों में महिलाएं जाती हैं और इवन रमजान में एक विशेष तरावीह होती है, वहाँ पर नमाज के लिए और धार्मिक पाठ के लिए वहाँ इकट्ठा होती हैं महिलाएं। ये तो हो गया ग्लोबल सिनेरियो। भारत के अंदर हम बात करें तो भारत के अंदर देखिए जमात ए Islam और अल ए हदीस ये संप्रदाय हैं और इनका कंट्रोल कह लीजिए या ये संचालन करती हैं मस्जिदों का। तो कुछ एक मुट्ठी भर कुछ मस्जिद हैं जहाँ पर महिलाओं को एंट्री की गई, एंट्री दी जाती है मस्जिदों में। अब बाकी जो मस्जिदें हैं क्या वहाँ पर एंट्री नहीं करने देते? ऐसा नहीं है। देखिए महिलाओं को मस्जिदों में प्रवेश वहाँ पर स्पष्ट रूप से रोक तो नहीं लगाई है, लेकिन महिलाओं के लिए नमाज हेतु वहाँ पर कोई अलग से तैयार प्रार्थना क्षेत्र का प्रावधान भी नहीं है। मतलब अलग से कोई बनाया गया हो कि महिलाएं यहाँ पर कर लेंगी, पुरुष यहाँ पर कर लेंगे, ऐसा नहीं किया गया। और इवन अगर आप वहाँ पर देखेंगे तो वहाँ पर जो भी स्थल बनाए गए हैं तो वो पुरुषों को ध्यान में रख कर बनाए गए हैं, जिससे ये पता चलता है कि केवल पुरुष ही वहाँ तक ही सीमित है और उनके अलावा कोई आ नहीं सकता। तो ये हो गया हमारे देश में जो चीज़ें चल रही हैं, वैश्विक स्तर पे हमने चीज़ें देख ली और कुरान में ये सब चीज़ें हम देख ली देख ली। विद्वानों की क्या राय है? विद्वानों इन द सेंस की जो इस्लामिक स्कॉलर्स हैं वो क्या कहते हैं? तो देखिए इस्लामिक विद्वान है वो इस बात से सहमत होते हैं कि नमाज जो है वो घर पे भी पढ़ सकते हैं, लेकिन यह केवल समूह में ही अदा की जाए तो इसके लिए तो मस्जिद में जाने का महत्व भी आता है। और काफ़ी सारे इस बात से भी सहमत होते हैं कि जो महिलाएं हैं वो बच्चों का पालन पोषण करती हैं, घरेलू की जिम घरेलू जिम्मेदारियों को भी वो संभालती हैं, बहुत सारी चीज़ें उनके ऊपर आ जाती हैं। तो यहाँ पर महिलाओं को मस्जिद में न आने की छूट दी गई है। ध्यान रखना, यहाँ पर एग्जम्पशन है कि आप आए तो आपकी इच्छा है, ना आए तो आपकी इच्छा है। वहाँ पर यह नहीं बोला गया कि आप प्रतिबंधित हैं, यानी कि मस्जिद प्रवेश की मनाही नहीं है, उनको ये छूट है, आ सकती हैं, नहीं भी आ सकती हैं, ये उनकी इच्छा है क्योंकि उनको बहुत सारे काम होते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो विद्वानों के द्वारा बोली गई हैं। अब हमारे देश में लीगल सिस्टम क्या कहता है इसके ऊपर हम ये जान लेते हैं। तो देखिए भारत का संविधान तो ये कहता है कि पुरुष और महिलाएं दोनों एक समान हैं, आप यहाँ पर भेदभाव नहीं कर सकते जेंडर के आधार पर। अभी हाल ही में एक केस हुआ था, उस केस को भी मैं भी डिस्कस करूंगा, Haji Ali Dargah Case. उस मामले में उच्च न्यायालय ने महिलाओं को दरगाह में, भाई आपको इन, जो महिलाएं हैं उनको एंट्री नहीं दी जा रही थी, तो हाई कोर्ट ने उनके अंदर वहां पर इंटरफेयर किया और वहां पर महिलाओं को पहुंच प्रदान करवाई थी। और यहाँ पर हवाला दिया गया था संविधान के आर्टिकल 15, आर्टिकल 16 और आर्टिकल 25 का, कि भारत का संविधान ये कहता है कि पुरुष और महिलाएं दोनों समान हैं और आप उनको जेंडर के आधार पर उनके साथ भेदभाव नहीं कर सकते।
सर्वोच्च न्यायालय के सामने भी काफ़ी सारी पिटीशन जो है वो दायर की गई, जिसमें देश भर की सभी मस्जिदों में महिलाओं के प्रवेश की मांग की गई और सर्वोच्च न्यायालय ने इन्हें साबरमला मामले से जोड़ दिया। अब साबरमिल सबरीमाला जो मामला है, आपको पता है कि वहां पर भी मंदिर परिसर के अंदर एंट्री के ऊपर, महिलाओं के एंट्री के ऊपर विवाद था, तो उस मामले को यहाँ पर, मस्जिद के मामले को भी यहाँ पर जोड़ दिया गया। अब अगर इस मामले में हम बात करें हाजी अल दरगाह का, ये एक पहले हुई घटना है कि 2011 में 15वीं शताब्दी की एक बेहद लोकप्रिय दरगाह है हाजी अल दरगाह। तो यहाँ के परिसर में एक ग्रिल लगा दी गई, उस ग्रिल से आगे महिलाओं की एंट्री को बैन लगा दिया गया। कुछ महिलाओं ने इसके समाधान के लिए जो दरगाह प्रबंधन है उनको गुहार लगाई कि हमें एंट्री करवा दीजिए, लेकिन उनकी गुहार जो है या उनके अनुरोध है उनको अस्वीकार कर दिया गया। फिर उन्होंने कुछ महिलाओं को इकट्ठा किया और एक मूवमेंट चलाया, Haji Ali for All, ये मूवमेंट चलाया गया। इस अभियान की शुरुआत हुई। भारतीय मुस्लिम महिला आंदोलन के नेतृत्व में महिलाओं ने बॉम्बे हाई कोर्ट की ओर रुख किया और न्यायालय ने वर्ष 2016 में उनके पक्ष में, यानी महिलाओं के पक्ष में फैसला भी सुनाया कि आपके लिए एंट्री है, कोई आपको रोक नहीं सकता है। जैसे मैंने आपको बताया ना, आर्टिकल 15, आर्टिकल 16 और आर्टिकल 25, इन तीन आर्टिकल का हवाला दिया था बॉम्बे हाई कोर्ट ने। तो उम्मीद करता हूं कि आज का टॉपिक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि महिलाएं जो हैं, क्या मस्जिदों में एंट्री है या नहीं है, भारत में क्या प्रावधान है, विश्व में क्या-क्या है, कुरान इसके बारे में क्या कहती है, इसके पहले वो कोई केस हुआ है नहीं हुआ है। तो ये कंप्लीट चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। आ गई हैं तो मुझे कैसे समझाएंगे? ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन ओपन है तो आप उसमें कमेंट भी कर सकते हैं। साथ ही साथ कुछ ज़्यादा ही पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए फिर से मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.